Hello everyone. Today we are going to discuss notes on the chapter Motion and Time. तो चलिए शुरू करते हैं। What is motion? If an object keeps on changing, अगर अगर किसी भी ऑब्जेक्ट की पोजीशन टाइम के साथ साथ चेंज होती रहे, it is said to be moving और इन Motion, तो उसे कहा जाता है कि वो Motion में है। तो इसमें याद रखिए, keeps on changing its position with time, ये मेन इसका फॉर्मूला है कि चेंज होता रहे, वो कोई भी चीज़ अपनी पोजीशन को चेंज करती रहे टाइम के साथ साथ। Motion can be of different types. पहला है लीनियर और स्ट्रेट, यानी कि सीधे बिल्कुल। In which the object travels in a straight line. जब कोई चीज़ बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में चले, मान लीजिए आप सीधे सीधे चल रहे हैं तो लीन, लीनियर Motion कहलाएगा। आप साइकिल चला रहे हैं बिल्कुल सीधे चल रहे हैं, बस चल रही है बिल्कुल सीधी सड़क पे चल रही है, तो वो लीनियर Motion कहलाएगा। Circular, in which the object travels along a circular path. जब कोई गोलाई में घूमती है चीज़ तो सर्किल में ऐसे गोल गोल घूम रही है। मान लीजिए आप इधर से, जैसे आपको मान लीजिए रिले रेस होती है तो उसमें गोल गोल जाते हैं, तो वो सर्कुलर Motion कहलाता है। सर्किल से बना हुआ वर्ड है तो आपको याद रहना चाहिए ये। Curvilinear, curvilinear Motion कौन सा होता है? In which the object moves along a curve, जिसमें कर्व में घूम रहा हो। मान लो जैसे मोड़ पे मुड़ते हैं आप तो कर्व होता है, तो वो कर्वीलीनियर Motion कहलाएगा। यहाँ कुछ ये मोशंस के एग्जाम्पल दिए हुए हैं। ये पर्सनल Motion है, लोग चल रहे हैं, बाइसिकल्स Motion है ये, और इसमें कार चल रही है, कार का Motion है, ट्रेन का Motion है। तो ट्रेन जब सीधी चल रही है तो वो क्या कहलाएगा, कौन सा Motion कहलाएगा? ये लीनियर Motion कहलाएगा। जब वो घूम रही है घुमाओ तो वो कर्वीलीनियर Motion कहलाएगा। तो इस तरीके से आप इन एग्जाम्पल्स को याद रखिए। अब दूसरे Motion होते हैं स्लो एंड फास्ट। कुछ धीरे धीरे चलने वाले Motion होते हैं, कुछ बड़ी तेजी से चलते हैं। If one object covers a particular distance in less time, अगर कोई भी चीज़ किसी डिस्टेंस को कम समय में कवर कर लेती है, and another object cover the same distance in more time, और दूसरा जो ऑब्जेक्ट है वो ज़्यादा टाइम में कवर करे, then the first object is said to be moving slowly. पहले ऑब्जेक्ट में जिसने लेस टाइम लिया है वो कहलाएगा मूविंग स्लोली, और जो सेकंड है जो फास्ट चल रहा था तो वो कहलाएगा मूविंग फास्टर। जैसे एग्जांपल रेस होती है स्कूल्स में, 100 मीटर रेस, 200 मीटर रेस, तो नेचुरली जो सबसे आगे दौड़ रहा है वो फास्टर है और जो उसके पीछे दौड़ रहा है वो स्लो है, क्योंकि डिस्टेंस तो सेम ही है, तो 100 मीटर होगी या 200 मीटर होगी तो डिस्टेंस तो सेम है, लेकिन जो आगे चला वो फास्ट कहलाएगा और जो पीछे रहा वो स्लो कहलाएगा। स्पीड ऑफ एन ऑब्जेक्ट, जो ऑब्जेक्ट होता है उसकी स्पीड होती है। द इसकी डेफिनेशन क्या है? इसकी डेफिनेशन है the distance travel by an object. कोई भी ऑब्जेक्ट दो डिस्टेंस ट्रेवल करता है इन यूनिट टाइम। अब यूनिट टाइम जानते हैं कि एक स्टैंडर्ड यूनिट टाइम होता है, तो उसे ही स्पीड कहते हैं। अब कितने तरीके की स्पीड होती है? कि यूनिफॉर्म स्पीड होती है। यूनिफॉर्म से मतलब होता है एक जैसी स्पीड, ना आप ज़्यादा फास्ट हुए ना ज़्यादा आप स्लो हुए, मतलब बिल्कुल एक ही स्पीड पे चल रहे हैं। When the object travels a fixed distance, बिल्कुल निश्चित डिस्टेंस, सेम टाइम गैप से टेम, सेम टाइम पे, it is said to have a uniform speed. मान लीजिए मुझे मार्केट जाना है, मार्केट में मैं जाते समय मैंने ट्वेंटी मिनट्स लगाए और आते समय उसी डिस्टेंस को मैंने फिर दोबारा से ट्वेंटी मिनट में मैं घर पहुंच गई, तो वो यूनिफॉर्म स्पीड कहलाएगी, क्योंकि आपने जो मार्केट तक की डिस्टेंस थी, मान लीजिए वो वन किलोमीटर थी या हाफ किलोमीटर थी, तो उसको ट्वेंटी मिनट में ही कवर किया, दो बार में, एक आते हुए भी और जाते हुए भी, तो ये यूनिफॉर्म स्पीड कहलाएगी। अब नॉन यूनिफॉर्म स्पीड, जो मतलब बदलती रहे उसे नॉन यूनिफॉर्म कहेंगे। When an object cover different distances in different time gaps, it is said to be uniform speed. इसका एग्जांपल मान लीजिए मार्केट जा रहे हैं, थोड़ी दूर आप थोड़ा ज़्यादा फास्ट चले, फिर थक गए, फिर आप फाइव मिनट्स तक स्लो चले, फिर और थक गए तो वो और स्पीड से कम चले, तो आपकी स्पीड बदलती रही, तो वो कहलाएगी नॉन यूनिफॉर्म स्पीड। आप स्कूल आते हैं, स्कूल आने में घर से आप चलते हैं, फास्ट फास्ट चलते हैं, लेकिन उसके बाद स्लो हो जाते हैं, या घर से स्लो चलते हैं और लगता है कि अरे टाइम लेट हो रहे हैं, फिर फास्ट चलना शुरू हो जाते हैं, तो वो नॉन यूनिफॉर्म स्पीड कहलाती है, क्योंकि आप अलग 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 डिस्टेंस को अलग अलग स्पीड पे कवर कर रहे हैं।
अब होता है average speed. The total distance travelled by an object, किसी ऑब्जेक्ट ने जितनी टोटल डिस्टेंस कवर करी है divided by the total time, और टोटल टाइम जितना उसे कवर करने में लिया वो कहलाता है उसका एवरेज स्पीड। जैसे मैंने एग्जांपल दिया, मार्केट गए और मार्केट जाने में जो डिस्टेंस है वो है वन किलोमीटर और आपको लगे ट्वेंटी मिनट्स, तो आप इसको डिवाइड कर देंगे, जैसा लिखा है यहाँ पर डिवाइड करना है आपको। तो मान लीजिए जैसे मैंने बताया वन किलोमीटर है तो वन किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, वन थाउजेंड होते हैं, और कितने में किया, ट्वेंटी मिनट्स में किया, ट्वेंटी मिनट्स। तो आप इसे काटेंगे यहाँ पर तो ये आपका जीरो से जीरो कट गई और टू फाइव जा टेन फिफ्टी। तो अगर आपको स्पीड निकालनी है तो यहाँ पे ट्रायंगल में आप देखेंगे डी ऊपर है तो ये डी ऊपर लिखा जाएगा इसमें, और स्पीड निकाल रहे थे उसको कलर से दिखाया है, जो निकालना है उसको कलर से दिखाया है, टाइम नीचे है, टाइम नीचे आएगा। तो डिस्टेंस अपॉन टाइम ये फॉर्मूला है स्पीड का। अब डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या है, तो उसको आपको मल्टीप्लाई करना है स्पीड इंटू टाइम। स्पीड को टाइम से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये आपका एक डिस्टेंस निकल जाएगी। अब आपको टाइम निकालना है तो टाइम निकालने में डिस्टेंस अपॉन स्पीड, डिस्टेंस ऊपर आएगी और स्पीड नीचे आएगी। इस इन फॉर्मूला को आपको ज़रूर याद रखना है, तभी आप इनके न्यूमेरिकल कर सकते हैं। एवरेज स्पीड निकालनी हो तो टोटल डिस्टेंस कितनी थी और टोटल टाइम कितना, जैसे मैंने अभी आपको करके दिखाया, तो आपकी एवरेज स्पीड निकल जाएगी यहाँ पर। जैसे मैंने बताया था तो जो हमारा 50 मीटर था वो एवरेज स्पीड थी पर मिनट। अब है मेजरिंग टाइम। टाइम को कैसे मेजर किया जाता है? पहले तो वॉचेज नहीं होती थी तो तब कैसे मेजर करते होंगे टाइम को, यहाँ सब चीज़ें आप देखेंगे। There are many events in nature. Nature में बहुत सारी घटनाएँ होती हैं that repeat after a time interval. पहले तो आप डे और नाइट ही ले लीजिए, डे के बाद नाइट आती है, नाइट के बाद फिर डे आता है, फिर नाइट नाइट आ जाती है, और ऐसे ही मॉर्निंग होती है तो rising sun, the rising sun, evening में setting sun, day and night. तो सबसे पहले जब वॉचेज नहीं थी लोग वाग इससे अंदाज़ा लगाते भाई सनराइज हो गया तो मॉर्निंग हो गया। अभी भी वैसे ही ऐसा करते हैं। और the time between the sunrise and sunset, क्योंकि सनसेट से नाइट शुरू हो जाती है और सनराइज से डे शुरू हो जाता है। Month, time between two new moons, ये पहले न्यू मून्स होता था, यानी कि जैसे आप जैसे फुल मून होता है तो फिर अमावस्या आती है जिस समय कोई मून नहीं होता, तो उसके बाद जो थोड़ा सा दिखना शुरू होता है, वो न्यू मून कहलाता है। तो उससे एक मंथ आता था जब एक न्यू मून के बाद दूसरा न्यू मून आएगा। फिर year, the time the earth takes to complete its one revolution. Earth जब अपना एक चक्कर सन के चारों तरफ पूरा कर लेती है तो एक ईयर बन जाता है। Time मेजरिंग डिवाइसेस और क्लॉक्स। अब टाइम को मेजर करने वाली घड़ियाँ या डिवाइसेस क्या हैं? Clocks use the concept of periodic motion to measure time. Clock क्या यूज़ करती हैं? एक पीरियडिक Motion यूज़ करती हैं कि मान लीजिए आपके यहाँ ट्वेल्व बजते हैं और जब ये हैंड आपका यहाँ से चक्कर के बीच में जो हैंड है ये पूरा चक्कर काट के ऐसे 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 दोबारा यहाँ आ जाएगा, तो ये एक आपका ट्वेल्व आवर्स का पूरा हो जाएगा duration. It means that it uses motion that repeats itself in equal amounts, कि जो इक्वल अमाउंट में अपने आप को रिपीट करे। There are different types of time measuring devices. Time को मेजर करने वाले बहुत सारे डिवाइसेस हैं। पहले तो है सन डायल, ये सबसे पहले यूज़ होता था जब क्लॉक भी नहीं होती थी। It uses the position of the sun to depict time. पुराने लोग बहुत या बहुत सारे जिनको घड़ी अभी बहुत बूढ़े हैं उनको नहीं समझ में आता तो देख लेते हैं, अरे ये यहाँ पर इतनी शेडो आ रही है तो इतने बजे होंगे अब। तो ये ऐसे बनाते थे एक इंस्ट्रूमेंट, और ये जो शेडो पड़ रही है ये इस शेडो से अंदाज़ा लगाते थे कि कितना टाइम हो गया होगा। इसे कहते हैं सन डायल। और इसके बाद है सैंड क्लॉक, आवर ग्लास भी इसे कहते हैं। It uses sand to measure time. ऊपर वाले इस वाले पोर्शन में पूरा सैंड भर देते थे और ये जब तक पूरा नीचे गिरे और इसको वाले को फिल कर दे तो इसमें वन आवर का ड्यूरेशन होता था। मतलब इसकी इतनी मेजरमेंट होती थी, तो समझो ये पूरा हो गया तो वन आवर हो गया है। फिर आती है वाटर क्लॉक। वाटर क्लॉक में भी ये होता था, it uses water to measure time. ये कंटेनर है, इसमें वाटर भरा तो धीरे धीरे स्लोली इसमें से वाटर ड्रिप होता था और इसकी एक मेजरमेंट थी कि हाँ भाई ये इतने समय में ये खाली हो जाएगा और ये नीचे वाला फिल हो जाएगा, तो इतना टाइम हो गया है। फिर थी pendulum clock. It uses a pendulum to measure time. इसमें ये पेंडुलम होता है, आपने देखा होगा ये ऐसे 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 टू एंड फ्रो मूव करते रहते हैं। इस मोमेंट को टू एंड फ्रो कहते हैं, यानी कि टू इधर आएगा, यहाँ तक जा रहा है और ये फ्रोम होगा, फ्रोम को फ्रो बोल देते हैं शॉर्ट में। तो बोला जाता है to and fro, from and to नहीं होता, to and fro.
अब है क्वार्ट्ज क्लॉक्स। आपको देखो नई चीज़ जानने को मिलेगी, क्वार्ट्ज क्लॉक कौन सी होती है। सुई तो इनमें भी होती है, पेंडुलम वाले में भी सुई होती है, यानी कि हैंड्स होते हैं। They have an electric circuit, इनमें एक इलेक्ट्रिक सर्किट होता है पीछे, that works with the help of cell, जिसमें सेल्स लगाने पड़ते हैं। They provide accurate time, उससे एक्यूरेट टाइम पता चलता है, इसलिए इन्हें क्वार्ट्ज क्लॉक कहते हैं। फिर है periodic motion of a simple pendulum. जो पीरियडिक मोशन होता है एक सिंपल पेंडुलम का, वो क्या होता है? तो आप यहाँ पर देखिए, ये सिंपल, अ, पेंडुलम है, ये बॉब है, ये मेटल की बॉब होती है और ये लॉन्ग थ्रेड लगा रखा है, यहाँ पर धागा बांधा, और ये रिजिड सपोर्ट, कोई भी फट्टा है कुछ भी है, आप वहाँ पर इसको कर सकते हैं। तो जब आप इसको, और ये इसकी लेंथ हो गई, तो जब आप इसको मूव, अ, पुश करेंगे तो फिर ये ऐसे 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 मूव करेगा, ये ऐसे। तो ये सिंपल पेंडुलम हुआ। ये, ये क्लॉक वाला पेंडुलम नहीं है, ये सिंपल पेंडुलम आप बना सकते हैं। बहुत सारे बच्चे इसे खेलते भी हैं, बॉल बंधी भी होती है, वो बाजार में टॉय के रूप में मिलती है, उसे ऐसे ऐसे वो पेंडुलम की तरह से मूव करती है। अब ये motion of a simple pendulum, जो ये बिल्कुल स्ट्रेट वाली पोजीशन है ना, ये, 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 ये कहलाती है मीन पोजीशन या सेंटर पोजीशन। आप सेंटर भी याद रख सकते हैं क्योंकि सेंटर में है। एक्सट्रीम पोजीशन, ये भी एक्सट्रीम पोजीशन, जहाँ तक ये पहुँची है बिल्कुल ये एक्सट्रीम अंतिम पोजीशन, और फिर इधर से भी उतना डिस्टेंस कवर करेगी, ये एक्सट्रीम पोजीशन कहलाती है। इसको याद रखिए आप। फिर ये सिंपल पेंडुलम के हमने बता दिया है। A simple pendulum contains a bob, जैसा भी दिखाया उसमें बॉब होती है। It is a metallic ball और ए स्टोन, आप स्टोन भी बाँध सकते हैं या कोई मेटल की बनी हुई बॉल ले सकते हैं। विच इज सस्पेंडेड, सस्पेंड का मतलब होता है लटकाना, याद रखिए। Suspended from a rigid stand, जैसे हार्ड स्टैंड से लटका देते हैं with the help of a thread, तो आपका सिंपल पेंडुलम बन गया। Oscillatory motion, to the to and fro motion, मैंने अभी आपको दिखाया ना, फ्रॉम का फ्रो बोला जाता है। To and fro motion of the pendulum is called oscillatory motion. जैसे पेंडुलम इधर से इधर, इधर से इधर जाएगा, ये to and fro motion oscillatory motion कहलाता है। The bob of the pendulum does move from the centre, और सेंटर से चाहे पे-, बीच में तो पहले तो सेंटर से ही होगी, अगर आपने इधर से पुश किया तो पहले इधर चली जाएगी, इधर से पुश किया तो इधर चली जाएगी। Move from the center mean position of the pendulum to its extreme position on the other side. ये वाली भी एक्सट्रीम पोजीशन है और ये वाली भी एक्सट्रीम पोजीशन है, और ये होती है मीन पोजीशन। ओके, अब चलिए आगे देखते हैं। Oscillation, when the bob moves from its centre, जब बॉब अपने सेंटर से मूव करती है जो कि मीन पोजीशन कहलाती है, to its extreme end, it is said to complete one oscillation. यानी कि मीन पोजीशन से यहाँ चली और फिर यहाँ से इधर तक आई, तो ये वन ऑसिलेशन हो गया। समझ में आ गया? वन, वन बार का वन होगा, जितना ये नहीं कि मैं जितना घुमाती जा रही हूँ, दोबारा मैं बना के दिखा देती हूँ आपको। बस सीधे यहाँ तक गया और फिर यहाँ से यहाँ तक दोबारा आया, ये वन ऑसिलेशन हो गया। अब इसके बाद है time period of a pendulum. The time taken by the pendulum bob to complete one oscillation. One oscillation को कंप्लीट करने में जितना टाइम लगता है वो टाइम पीरियड कहलाता है। Units to measure time speed, time और स्पीड को मेजर करने की यूनिट क्या-क्या होती हैं। टाइम को मेजर करने की सेकंड्स होती है जब एस लिखा जाता है, मिनट्स होती हैं तो एम आई एन लिखते हैं, जब आवर्स होता है तो एच लिखा जाता है। Speed is equal to distance upon time, मतलब डी अपॉन टाइम, आप ऐसे इसका फॉर्मूला भी जैसे आपने देखा था तो स्पीड निकल जाती है। तो मीटर, अ, अपॉन सेकंड आप क-, करेंगे तो एम अपॉन एस लिखा जाएगा, ऊपर मीटर क्योंकि डिस्टेंस तो मीटर में या किलोमीटर में नापी जाएगी ना, और मिनट लिखेंगे तो M upon M I N minute लिखा जाएगा, और अगर डिस्टेंस किलोमीटर में है तो किलोमीटर अपॉन आर लिखा जाएगा। जैसे बस की, ट्रेन की जो स्पीड होती है वो, अ, अ, किलोमीटर अपॉन आर ही होती है कि एक घंटे में कितनी स्पीड है, आप रोड पे लिखा हुआ भी देख सकते हैं। अब यहाँ पर लिखा है to convert between, uh, metre upon second या किलोमीटर अपॉन आर. अगर आपको इन्हें चेंज करना होता है तो क्या तरीका होता है चेंज करने का। मान लीजिए one kilometre upon one hour है, तो सबसे पहले आप ये देखिए वन किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, वन थाउजेंड होते हैं, और one thousand upon one hour आ जाएगा। अब आपको आवर को भी चेंज करना है, तो आपको पता है कि वन आवर में कितनी मिनट्स होती हैं, सिक्सटी होती हैं, तो वन थाउजेंड अपॉन सिक्सटी आ गया। अब आपको इसे सेकंड में निकालना है, तो एक मिनट में, अ, सिक्सटी सेकंड्स होते हैं, तो ये sixty upon, अ, मल्टीप्लाई बाय सिक्सटी कहला जाता है। तो ये टू जीरो लगी और सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स, तो, अ, क्या लिखा जाएगा कि इसमें वन आवर में three thousand six hundred seconds होती हैं। अब आप इसे चेंज, अ, करेंगे तो ये दोनों जो जीरो हैं ये इससे कट जाएंगी। अब ये आपका ये, ये यहाँ पर जब आप टेन से टेन से थर्टी सिक्स को डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, टेन थ्री या थर्टी और सिक्सटी बनाने के लिए आपको यहाँ डेसिमल लगाना पड़ेगा, तो इसलिए थ्री पॉइंट सिक्स इसका आंसर आएगा। I think कि इतना आपको आता है तो ये इजीली आपको समझ में आ गया होगा। डिवाइड बाय थर्टी सिक्स तो ये थ्री पॉइंट सिक्स आ गया है। Conversion between kilometre per hour अभी आपको ये मैंने समझा दिया है। अब देखते हैं स्पीडोमीटर। ये आप कार में लगे हुए देख सकते हैं, उसमें दो ऐसे सर्किल इस प्रकार से लगे हुए होते हैं, इससे तो आपको स्पीड दिखती है और एक से कितने चली है वो दिखता है। देखो ये दिख रहा है यहाँ पर, ये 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 इससे कितने किलोमीटर चल चुके हैं ये पता चलेगा, और जो ये नंबर लिखे हुए हैं इनसे स्पीड पता चलती है। तो इसे कहते हैं स्पीडोमीटर और ऑडोमीटर। अब देखिए यहाँ पर, speedometer is a device which is used in vehicles such as cars and trucks which measures the speed in kilometer per hour. मान लीजिए आप चलाते समय आपकी जो ये येलो है, इसमें पॉइंटर लगा हुआ है, ये ये यहाँ पर आ जाती है, तो इसका मतलब क्या होगा कि आप 80 किलोमीटर पावर की पर आवर की स्पीड से चला रहे हैं, जो कि कार में एक एवरेज स्पीड लोग चलाते हैं लेकिन 60 होती है। Odometer, it is a device which measure the distance travelled by vehicle in metres और किलोमीटर्स, जो कि कितनी डिस्टेंस चली है किसी व्हीकल के द्वारा उसको किलोमीटर में नाप के बताते हैं उसको, तो ये आपको यहाँ पर मिल जाती है, जैसे मैंने बताया ये लिखी हुई है। ये आप इसमें किलोमीटर भी देखो लिखा हुआ है, कौन सी गाड़ी कितने किलोमीटर तक चल चुकी है ये डिस्प्ले होता है इस पर। डिस्टेंस टाइम ग्राफ, अब डिस्टेंस को अभी तो आपने फॉर्मूला देखे, फॉर्मूला से आ, भी कर सकते हैं और टाइम ग्राफ बना के भी, डिस्टेंस टाइम ग्राफ बना के भी दिखाया जा सकता है। एक graph which represent the distance travel by an object, वो ग्राफ जो कि किसी ऑब्जेक्ट के द्वारा कितनी डिस्टेंस कवर की गई विद रेस्पेक्ट टू टाइम, कितने टाइम में, उसे डिस्टेंस टाइम ग्राफ कहते हैं। Making a distance time graph, अब बनाते कैसे हैं, इसमें मार्क एक्स एक्सिस और Y axis, divide them in equal quantities. अब ये ऊपर वाई है, आप देख रहे हैं ये वाई है और ये एक्स है। तो one scale to represent distance, for example X axis to represent distance where one kilometre one centimetre. मान में आप देख रहे हैं कि यहाँ पर आ, ये टाइम ये मिनट्स में दिखाया गया है, ये एक्स है और ये यहाँ पर दिखाया गया है वाई, तो ये डिस्टेंस दिखाई गई है यहाँ पर, ये डिस्टेंस है और ये वाली जो है ये Time दिखाया गया है। ये वन टू थ्री जो लिखे हुए हैं ये मिनट्स हैं और ये किलोमीटर्स हैं। सबसे पहले तो ये आप करें। Mark the values of time and distance in the graph. जैसे अभी आपको बताया था कि दोनों की वैल्यू आपको दिखानी है, इधर डिस्टेंस की हो गई और इधर Time की हो गई है। अब इनकी वैल्यू आप mark the set of values of time and taken and distance covered in the time by the object in the graph. फिर कितना Time लगा, कितनी डिस्टेंस कवर, ये बताना है। जैसे फॉर एग्जांपल वन किलोमीटर को आप one minute, in one minute ये दिखाएँगे। Then mark one unit on both the X axis and Y axis. आप देख रहे हैं कि जो Time है वो वन मिनट, वो जहाँ वन आपने राइट किया है वो वन मिनट होगा, और जो इधर डिस्टेंस के सब लिखा है ये वन किलोमीटर होगा। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि वन मिनट में वन किलोमीटर चला है। फिर जहाँ पर टू है ये टू मिनट्स हो गया, और उसमें यहाँ पर टू पे टू किलोमीटर हो गया, यानी कि टू मिनट्स में टू किलोमीटर हो गया। तो उसमें टू मिनट में टू किलोमीटर डिस्टेंस कवर कर ली है। तो इस प्रकार से आपको डिस्प्ले करना होता है। Now draw lines parallel to X axis and Y axis at the point that you have marked. फिर जो आपने ये मार्क बनाए थे, ये ग्रीन से जो मार्क बने हुए हैं, फिर इनको मिलाते हुए सीधी लाइन कीजिए, बनाइए। Now draw lines parallel to X axis and Y axis at the points that you have mark. जैसे मैंने अभी आपको दिखाया, मान लीजिए आपने जैसे इस वाली फिगर में मैं दिखाती हूँ, यहाँ पे किया, यहाँ किलोमीटर है, यहाँ किलोमीटर है, यहाँ किलोमीटर है, तो वन ऐसे आया, ये पॉइंट हुआ, फिर ये वाला पॉइंट हुआ ये, तो इसको फिर ऐसे करिए, ये straight line. Mark the, mark the point where these lines intersect on the graph, जहाँ ये एक दूसरे को काटती हैं। These point show the position of the moving object, तो वो बताती हैं कि ऑब्जेक्ट कैसे चल रहा है। Now join all the points of intersection and obtain a straight line graph. This is the distance time graph of a moving object. मतलब जो आपने ये स्ट्रेट लाइन खींची थी इस जगह से लेकर इस जगह तक, ये उसकी मूवमेंट को बताता है कि कितने Time में कितना कवर किया। The shape of the distance time graph can be the following. अब मान लीजिए स्ट्रेट लाइन है, तो इसका मतलब क्या हुआ, the object has a uniform, uniform और कांस्टेंट स्पीड। जैसा मैं आपको ये भी और एक बताती हूँ यहाँ पर। अब इसमें इसने क्या किया, वन मिनट में वन किलोमीटर चला, फिर अगले, अ, टू मिनट में टू किलोमीटर चला, तो स्पीड सेम है, बिल्कुल सेम है। फिर थ्री मिनट में थ्री किलोमीटर चला, फोर मिनट में फोर किलोमीटर चला, फाइव मिनट में फाइव किलोमीटर चला। तो यानी कि एक एक मिनट में एक एक किलोमीटर आगे बढ़ रहा है, तो ये यूनिफॉर्म स्पीड कहलाएगी। इसके बाद आती है parallel to time axis, it it is stationary object, यानी कि वो उसमें कुछ नहीं चल रहा है। Curve shape, the object has a non uniform speed. जब आप किसी कर्व में चलते हैं तो नॉन यूनिफॉर्म स्पीड होती है। निकालने के लिए डिस्टेंस अपॉन टाइम लिखा जाएगा, final position of the object और initial position of the object. Initial जब शुरू किया, time taken by the object. Also the speed of the distance time graph can be calculated by the slope of a graph. Slope जो होता है, अभी आपने देखा जो इस तरह से कर्व था, उससे भी नाप सकते हैं। The steeper the slope of the graph, जितना ज़्यादा स्लोप, अ, होगा, मुड़ावदार होगा, the more is the speed of the object, तो ऑब्जेक्ट की स्पीड उतनी ज़्यादा होगी। For example in the graph given below object A has steeper slope, this mean that object A is moving at a higher speed than object B. आप यहाँ पर देख सकते हैं। आई होप कि ये चैप्टर आपको समझ में आ गया होगा। Thank you for watching the video.